बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel and welcome back to another video. कैसे हैं जी आप सब लोग? होपफुली सब ठीक ठाक होंगे और अल्लाह का शुक्र है कि मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज मैं सबको बताऊंगी कि वॉश बेसिन को आप किस तरह चमका सकते हैं, नया बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी। और जितने भी कोई hard water stain हैं, डाई के निशान अक्सर लग जाते हैं और डेली हम इसे यूज़ करते हैं तो अक्सर एक ना स्पेसिफ़िक किस्म की इसके ऊपर जो है ना गंदगी जमा हो जाती है जो कि डेली वॉश करने से भी नहीं जाती। और hard water stains होते हैं, डाई के निशान होते हैं। तो मैं आज आपको एक ऐसा टोटका बताऊंगी जिससे आप इजीली इन सब स्टेन्स को जो है ना रिमूव कर सकते हैं। दो चार चीज़ें ही हैं जो कि हर घर में मौजूद होती ही होती हैं। तो यहाँ पे मेरे पास है baking soda है और कोई भी आपने हार्पिक ले लेना है, थोड़ा सा सर्फ ले लेना है, लिक्विड ले लें आप, पाउडर फॉर्म में ले लें, जिस तरह का मर्ज़ी जो है ना आपने सर्फ ले लेना है। साथ एक पैकेट जो है ना वो इनो का ले लेना है। और आपने इसकी कितनी कितनी क्वांटिटी मिक्स करनी है, जितनी मैं बताऊंगी आपने उतनी ही क्वांटिटी चीज़ों की जो है ना वो मिक्स करनी है। सबसे पहले जो है ना आपने इनो का एक पैकेट ले लेना है और एक डिस्पोजेबल जो है ना प्लेट, ग्लास, मग जो भी आपको मिले वो ले लेना है। Then उसके अंदर डाल देना है इनो और वो फुल पैकेट ऐड करना है आपने। साथ आपने कोई भी जो है ना वो हार्पिक ले लें, वेटेक्स ले लें, कुछ भी ले लें जो आपको पसंद हो, जिस तरह का भी आप क्लीन वॉशर जो है ना वॉश करते हैं अपने बेसन को, टाइल्स को, आप कोई भी वो ले सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास वेटेक्स का था तो ये तकरीबन मैंने चार टेबल स्पून के करीब इसके अंदर ऐड किया है। Then इसके अंदर हमने जो है ना वो लिक्विड सर्फ है, अगर आपके पास तो आप लिक्विड सर्फ ऐड कर दें, अगर आपके पास पाउडर फॉर्म में है तो आप पाउडर फॉर्म में ऐड कर दें। इसके डालने का ये होगा कि एक अच्छी सी खुशबू आना स्टार्ट हो जाती है। तो आपने बस वन टीस्पून के करीब जो है ना लिक्विड है तो आपने वन टीस्पून ऐड करना है, अगर पाउडर में है तो आपने टू टेबल स्पून ऐड करना है इस मिक्सर के अंदर सर्फ। और उसके बाद आ जाते हैं जी baking soda की तरफ और ये आपने वन टेबल स्पून भर के जो है ना वो ऐड कर देना है। मैंने यहाँ अपने अंदाजे से ऐड किया है। तो मैं जब भी अपनी cleaning करती हूँ ना वॉश बेसिन की या टाइल्स की, तो मैं इसी तरह के एक सोल्यूशन बना लेती हूँ। दो तीन किस्म के बनाती हूँ, जिस तरह के स्टेन्स हो तो उस लिहाज से जो है ना वो मैं बना लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लिया है वाइट विनेगर और इसे जो है ना मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और एक झाग सी जो है ना बनना स्टार्ट हो जाएगी, इसका रिएक्शन बनना जो है ना वो स्टार्ट हो जाएगा। इसके अंदर लास्ट जो इंग्रेडिएंट हमने ऐड करना है वो है टूथपेस्ट। कोई भी टूथपेस्ट आपके घर में है, कोलगेट है, क्लोज़अप है, ये कोई भी जिस तरह की भी आप यूज़ करते हैं, डेंटोनिक है या कोई भी जो भी आप यूज़ करते हैं, वो आपने जो है ना three to four table spoon के करीब वो इसके अंदर ऐड कर देनी है। और आपने क्वांटिटी का ख्याल रखना है कि अगर आपने ज़्यादा जगह पर यूज़ करना है तो आप क्वांटिटी जो है ना कम कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे three to four table spoon के करीब मैंने जो है ना वो टूथपेस्ट ऐड कर दी है। और यहाँ पे मैंने यूज़ किया है टूथब्रश। कोई भी हमने जो है ना वेस्ट टूथब्रश ले लेना है और उसे अच्छे से जो है ना इस सोल्यूशन को तैयार कर लेना है। उसे अप्लाई कैसे करना है ये भी मैं आपको बताती चलूँ। जितने भी कोई hard water stains हैं, जितनी भी गंदगी है, जो भी गंद बला लगा होता है, अक्सर जो है मट्टी कचरा कुछ भी जम जाता है तो वो उतरता नहीं है। और डाई के निशान जो है ना मुझसे लग गए थे बेसिकली, और ये बहुत ज़्यादा हार्ड स्टेन होते हैं जिसे रिमूव करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, तो आपकी ये भी मुश्किल जो है ना आसान हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारा सोल्यूशन जो है वो बन के तैयार हो चुका है। अब हमने इसे अप्लाई कैसे करना है, अच्छे से जो है ना वॉश बेसिन की हालत देख लें आप किस तरह से हो चुकी है। मुझसे जो है ना वो हेयर डाई यहाँ पे गिर गया था, मैंने अपनी तरफ से काफ़ी साफ़ करने की कोशिश की, लेकिन फ़र्श पे, बेसन पे, टाइल्स पे साथ जो लगी हैं उस पर सब पे जो है ना ये कलर जो है ना चढ़ गया था। अदरवाइज़ मैं इतना जो है ना वो अपना बेसन गंदा नहीं करती हूँ। और यहाँ पे मैंने अब क्या किया था, उस सोल्यूशन में जो है ना एक कपड़ा ले लेना है, कोई भी वेस्ट जिससे भी आप जो जाली ले लें, कपड़ा ले लें, कुछ भी ले लें, और परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इससे आपके बेसन का कलर जो है ना वो बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, आपकी जो टाइल्स हैं उसका कलर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, as is as it is ही रहेगा और बिल्कुल चमक जाएगा। आप लास्ट पे जो है ना रिजल्ट्स ज़रूर देखिएगा और वीडियो को स्किप मत करिएगा, फुल वॉच करिएगा। तो यहाँ पे स्टेन्स आप खुद देख रहे हैं किस तरह से जब भी स्टेन्स पे लगता है तो ऑलरेडी जो है ना वो रिएक्शन स्टार्ट हो जाता है, जिससे ये स्टेन्स रिमूव आहिस्ता आहिस्ता होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने वीडियो की स्पीड जो है ना वो थोड़ी सी तेज़ कर दी थी ताकि आप सब लोग जो है ना वो बोर ना हो वीडियो देखकर। तो यहाँ पे जितने भी स्टेन्स हैं जहाँ पे कपड़े से मैं जो है ना वो रिमूव कर सकती थी वहाँ से मैंने कपड़े से रिमूव किए हैं। अदरवाइज़ जो जहाँ पे मेरा हाथ नहीं जा रहा था, जहाँ से जो है ना ब्रश से उतारने वाले स्टेन्स थे, तो मैंने वहाँ पे ब्रश से जो है ना वो थोड़ा सा रब किया है। तो सारे स्टेन्स पे इस तरह से एक दफ़ा हल्के हाथ से रबिंग कर देनी है, और स्पेशली टूटी के पीछे से, क्योंकि टूटी के पीछे जो है ना हाथ बहुत मुश्किल से जाता है। डेली भी हम साफ़ करते हैं, लेकिन जो है ना वो पीछे से साफ़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो वहाँ पर काफ़ी जो है ना मट्टी और स्टेन्स जो है ना वो जमा हो जाते हैं। तो आपने स्पेशली जो है ना ख्याल रखना, वो आपने टूटी के पीछे से स्पेशली जो है ना ज़्यादा रब करना है, ताकि वहाँ से भी गंदगी जितनी भी मैल कुचैल है वो उतर जाए। तो बस इतना सा काम करना है। उसके बाद आपने जो है ना वो इसे तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दें, कोई और आप अपना घर का काम कर लें, तो इस उतनी देर तक इसे जो है ना आपने इसे छोड़े रहने देना है। लास्ट पे जब इसे आप रिज़ल्ट देखेंगे ना तो आप हैरान रह जाएंगे कि यही वो वाला जो है ना बेसन है जो इतना गंदा था और अब इतना नीट एंड क्लीन लग रहा है। तो यहाँ पे आपने पानी कम से कम यूज़ करना है, जितना हो सके उतना पानी जो है ना कम यूज़ करें, कम वेस्ट करें। तो बस यहाँ पे अच्छे से मैंने जो है ना तार वाली जो जाली वाली होती है ना स्क्रबिंग शीट है मेरे पास छोटी सी, वो मैंने यूज़ की है साथ, और इजीली जो है ना वो मेरा बेसन जो है नीट एंड क्लीन हो गया। साथ टाइल्स पे काफ़ी ज़्यादा जो है ना कलर मुझसे गिर गया था, और ये देखें एक दफ़ा ही जो है ना रब करने से अच्छे से जो है ना ये साफ़ हो जाएगा। और बस ये फाइनल लुक है। इसे मैंने पानी से जो है ना वॉश कर लिया था और कोई hard water stain, कोई ब्लैक स्टेन, कोई डाई का निशान नहीं रह गया। आप ज़रूर ये टिप ट्राई करिएगा और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और कोई भी निशान कुछ भी नहीं रहा और कलर बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है। और आप ये ईज़िली जो है ना वो अपनी टाइल्स पे, फ़र्श पे, bathroom में, वॉश बेसिन में यूज़ कर सकते हैं। इवन कि आप सिंक में भी इसे यूज़ कर सकते हैं, कोई भी आपका कलर वगैरह ख़राब नहीं होगा। बस जी, तो यही मेरी आज की छोटी सी टिप, होपफुली कि आप सबको पसंद आई होगी। अगर तो ऐसा है तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं जी आपसे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।